नमस्कार साथियों, तो आज है 28 जुलाई 2024, कल 29 जुलाई मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक में हमने देखा बाजार काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल था, बट आखिरी दो दिन पे यानी थर्सडे और स्पेशली फ्राइडे के दिन बाजार में एक बहुत अच्छा रैली भी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 फ्राइडे के दिन क्लोजिंग दिया था लगभग 24,834 पॉइंट पे अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया था और क्लोजिंग दिया था लगभग 1.76% तेजी के साथ। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे बाजार को ट्रिगर कर सकता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि जैसे फ्राइडे के दिन मार्केट में इतना अच्छा तेज़ी देखने को मिला, क्या ये तेज़ी बरकरार रहेगा और निफ्टी 50 25,000 को क्रॉस कर लेगा या फर्दर नीचे करेक्शन होगा? जो भी आपको लगता है कमेंट के थ्रू बताइए। ओके, आइए अब एक एक करके जो इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स है आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। ऑलरेडी हमने देखा कि लास्ट ट्रेडिंग वीक हो या लास्ट 2-3 ट्रेडिंग वीक पे बहुत सारे कंपनी एंड बैंक्स की रिजल्ट आउट हो चुका है, बट स्टिल बहुत सारे कंपनी एंड बैंक की रिजल्ट आउट होगा अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। खास करके इनमें से कुछ निफ्टी 50 वाला शेयर भी है, जैसे कि देखिए एसबीआई बहुत इंपॉर्टेंट जो कि निफ्टी की टॉप 10 में है वेटेज के अनुसार, टाटा स्टील हो गया, आईटीसी लिमिटेड हो गया, ये भी निफ्टी की टॉप 10 में है, टाटा कंज्यूमर हो गया, टाटा मोटर्स हो गया, टाइटन कंपनी हो गया, कोल इंडिया से लेके Mahindra and Mahindra, Maruti Suzuki, Adani enterprise, Adani port, उसके बाद सन फार्मास्यूटिकल्स एंड डिविस लैबोरेटरीज, ये सारे दोस्तों जो निफ्टी 50 वाला शेयर है इसका रिजल्ट आउट होगा। अब इसको छोड़ के और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंपनी एंड बैंक्स की रिजल्ट आउट होगा, जैसे कि आपके bank of India, bank of Baroda, GAIL हो गया, हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो गया, आईओसीएल हो गया, ACC, Ambuja cement, Zomato, भेल, Adani power, Adani total gas limited, Dabur हो गया, इमामी हो गया। आप चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। ऐसे बहुत सारे कंपनी जैसे कि एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस हो गया, टोरेंट फार्मा हो गया, ठीक है। तो दोस्तों ये सारे कंपनी का जैसे ही रिजल्ट आउट हो जाएगा तो मैं आपको इसी चैनल के ऊपर अपडेट दे दूंगा रिजल्ट के ऊपर, ठीक है। अच्छा, दूसरा पॉइंट आप देख लीजिए, ऑटो सेल्स का नंबर आउट होगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस बार हमने देखा था कि ऑटो का नंबर जो है काफ़ी अच्छा हो रहा है और जिसके चलते जो ऑटो सेल्स का रिपोर्ट कब आउट होगा, फर्स्ट अगस्त के दिन, फर्स्ट अगस्त के दिन। तो जिस वजह से ये जो बड़े ऑटो कंपनी है, खास करके जो निफ्टी 50 का हिस्सा है मेनली, जैसे कि टाटा मोटर्स हो गया, मारुति सुजुकी, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, हीरो मोटोकॉर्प से लेके Bajaj auto, TVS, Ashok Leyland, Escort हो गया, आयशर मोटर हो गया, ये सारे जो कंपनी की शेयर है इसके ऊपर भी आपका नज़र होना चाहिए। अच्छा, उसके साथ साथ आप थोड़ा ध्यान से देखिए, बहुत सारे डोमेस्टिक इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आउट होगा। उसके साथ साथ थोड़ा मैं आपको एक बार दिखाता हूँ कब आउट होगा। ये देखिए फर्स्ट अगस्त के दिन दोस्तों आउट होगा, एचएसबीसी मैन्युफैक्चरिंग डेटा आउट होगा। उसके बाद देखिए फिस्कल डेफिसिट, ये जो डेटा है फिस्कल डेफिसिट, उसके साथ इंफ्रास्ट्रक्चर आउटपुट डेटा, ये भी आउट होगा आपके थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई। और उससे भी इंपॉर्टेंट है भारत की जो फॉरेक्स रिजर्व की डेटा, वो दोस्तों आउट होगा सेकेंड अगस्त यानी फ्राइडे के दिन, ठीक है।
अच्छा, most important most awaited event जिसके ऊपर पूरा दुनिया नजर रखेगा, जी हाँ, फिर से पॉयल साहब आपको हाई बोलने के लिए आएगा एफओएमसी मीटिंग के थ्रू। एफओएमसी मीटिंग देखिए इस बार दो दिन, मैं आपको ऑफिशियल अपडेट भी दिखाऊंगा, पहले आप यहाँ पे देख लीजिए। एक्चुअली थर्टीएथ जुलाई को शुरुआत होगा इस मीटिंग का, थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई इस मीटिंग की आउटकम निकलेगा। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे एनालिस्ट का मानना है कि इस बार हो सकता है कि क्योंकि चुनाव के पहले, मतलब यूएस, अ, में चुनाव है नवंबर की फर्स्ट वीक में, तो हो सकता है कि इस बार रेट कट हो सकता है। बहुत सारे एनालिस्ट का मानना है कि अरे नहीं नहीं, नहीं इस बार नहीं होगा, नेक्स्ट टाइम होगा, मतलब सितंबर पे जब यहाँ पे एफओएमसी मीटिंग होगा तब होगा। अब जो भी होगा मैं आपको अपडेट दे दूंगा थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को ही, ठीक है। तो ये इवेंट के ऊपर हर एक का नज़र होना चाहिए। अच्छा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एफओएमसी मीटिंग की बात नहीं है, उसके साथ साथ बैंक ऑफ इंग्लैंड साथ में बैंक ऑफ जापान का भी जो इंटरेस्ट मीटिंग है वो दोस्तों आउट होगा। एक तो बैंकिंग, बैंक ऑफ इंग्लैंड का जो कि फर्स्ट अगस्त और बैंक ऑफ जापान का थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई के दिन, ठीक है। तो मतलब बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है एक्चुअली नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक, दो मतलब तीन, सॉरी एक्चुअली तीन बड़े बड़े इंटरनेशनल बैंक की दोस्तों रिजल्ट, क्या बोल रहा हूँ रिजल्ट, एक्चुअली इंटरेस्ट जो पॉलिसी कमेटी मीटिंग का आउट होगा, ठीक है। Bank of England, bank of Japan और उसके साथ साथ ऑब्वियसली फेडरल रिजर्व यानी एफओएमसी मीटिंग। ओके, अच्छा नेक्स्ट आप देख लीजिए उसके साथ साथ और भी बहुत सारे जो ग्लोबल इकोनॉमी डेटा आउट होगा, जैसे कि यूएस की मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आउट होगा, यूरोप की जीडीपी ग्रोथ रेट आउट होगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेटा के ऊपर नजर रखें, मैं आपको सारे देखिए अपडेट आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएगा। अच्छा, एफआईएस का फ्लो लास्ट ट्रेडिंग वीक पे थोड़ा सा नेगेटिव था, जबकि इसके पहले जुलाई की पहले जो फर्स्ट हाफ है उसमें तो काफ़ी अच्छा इनफ्लो देखने को मिला था फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स द्वारा। अनफॉर्चुनेटली लास्ट ट्रेडिंग वीक पे खास करके मैं बोलूँगा बजट के बाद से ही दो तीन दिन हमें देखा लगातार जो फॉरेन निवेशक या विदेशी निवेशक द्वारा थोड़ा सा खरीद, अ, बिकवाली देखने को मिला था, लगभग चार हज़ार सात सौ इक्कीस करोड़ नेट वैल्यूएशन सेल किया। बट हाँ, डीआईएस ने यहाँ पे काफ़ी बढ़िया से काउंटर किया, लगभग आठ हज़ार एक सौ दस करोड़ की टोटल नेट वैल्यूएशन परचेज भी किया था आपके लास्ट ट्रेडिंग वीक पे। अच्छा, एक और मैं बोलूँगा बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे थोड़ा देख लीजिए, लास्ट टाइम हमने देखा था कि बड़े आईपीओ आया था एलआईसी। दोस्तों लास्ट नाइट की अपडेट है ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी का, जो कि दो हज़ार चौबीस की अभी तक लार्जेस्ट आईपीओ बाजार में लॉन्च होगा आपके सेकेंड अगस्त के दिन। तो इसके ऊपर मैं आपको एक, अ, मतलब इंडिविजुअल डिटेल में रिव्यू आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आईपीओ है जिसके ऊपर I think कि हर एक निवेशक का नज़र रहेगा। अब देखिए ये कंपनी अगर सही रहा तो ऑब्वियसली जाना चाहिए, मतलब सब्सक्राइब करना चाहिए। अदरवाइज देखिए, अ, अगर पेटीएम या कोई और कंपनी जैसा हाल है कि चलो बहुत popular company but balance sheet खराब है, तो उस केस में I think ignore करना चाहिए, ठीक है। तो जो, जो भी होगा इसके ऊपर मैं आपको डेफिनेटली अपडेट दे दूंगा इसी चैनल के ऊपर। ओके, तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे पॉइंट बाय पॉइंट दिखा देता हूँ, जैसे कि बहुत सारे आईपीओ बाजार में लिस्ट होगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट आईपीओ खास करके ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी का आईपीओ बाजार में लॉन्च होगा। उसके साथ साथ एफआईएस द्वारा जो फर्स्ट हाफ में जुलाई की फर्स्ट हाफ में लगातार खरीदारी देखने को मिला था, लास्ट ट्रेडिंग वीक में थोड़ा सा सेल देखने को मिला। अच्छा, उसके बाद आप देख लीजिए बहुत सारे ग्लोबल इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, जैसे कि यूएस की मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा, यूरोप की जीडीपी ग्रोथ रेट आउट होगा। उसके बाद एफओएमसी मीटिंग ये सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ bank of England, bank of Japan की जो पॉलिसी कमेटी मीटिंग वो भी आउट होगा। अच्छा, उसके बाद डोमेस्टिक बहुत सारे इकोनॉमिकल डेटा जैसे कि H S B C manufacturing P M I data, उसके साथ आपकी fiscal deficit data, infrastructure output data और फॉरेक्स रिजर्व डेटा आउट होगा आपके ट्रेडिंग वीक के, ऑटो सेल्स का नंबर आउट होगा और उसके साथ ये जो सारे Nifty fifty and non Nifty fifty company है इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आउट होगा, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको थोड़ा ऑफिशियल अपडेट दिखाता हूँ जो आपको मैं कुछ टाइम पहले बोल रहा था। लास्ट टाइम हमने देखा था एफएमसी की मीटिंग हुआ था आपकी 11 जून और 12 जून के दिन, ठीक है। उस टाइम पे मैं आपको अपडेट दे दिया था। अच्छा, इस बार जो मीटिंग का शुरुआत होगा थर्टीएथ ऑफ जुलाई से थर्टी फर्स्ट जुलाई, मतलब भारत के यहाँ पे रात को एकदम मिड नाइट को दोस्तों आउट होगा। तो जो भी होगा अपडेट मैं आपको दे दूंगा। अच्छा, अब चलिए ये तो सारे इंपॉर्टेंट जो की फैक्टर्स तो आपके साथ मैं शेयर कर लिया। अब कुछ इंपॉर्टेंट ग्लोबल मतलब जो मार्केट है उसके ऊपर भी देखेंगे, उसके साथ साथ कुछ और भी अपडेट आया ग्लोबली। चलिए यहाँ पे डाउ जोन्स की बात करें, फ्राइडे के दिन काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया, ऑलमोस्ट 1.64% तेज़ी के साथ दोस्तों क्लोजिंग दिया, बहुत बढ़िया बात है। नैस्डैक की बात करें, नैस्डैक में भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट था, लगभग एक परसेंट ज़्यादा। तो मतलब यूएस मार्केट लास्ट डे मतलब लास्ट नाइट को एक अच्छा खासा रैली हमें देखने को मिला। यूएस की 10 साल की बॉन्ड यील्ड में ऑलमोस्ट 1.42% की गिरावट है, जो कि IT sector के लिए आई थिंक बहुत अच्छी बात। नेक्स्ट अगर हम बात करें ब्रेंट क्रूड में काफ़ी स्टेबिलिटी नजर आ रहा है, इवन कुछ कुछ करके मतलब थोड़ा थोड़ा करके हमें देखा डिक्लाइनिंग भी देखने को मिला। अगर आप देखेंगे लास्ट वन मंथ का चार्ट पर है तो आप देखिए एकदम टॉप से लेके बॉटम तक कैलकुलेट करें तो करीब करीब सेवन परसेंट के आसपास ड्रॉप हुआ, जो कि पेंट सेक्टर के लिए मैं बोलूँगा सबसे अच्छा रहेगा, फ़ायदेमंद रहेगा, ठीक है। अच्छा, ये सब के बीच में इसराइल की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया, तो चलिए इसराइल वाला न्यूज़ मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों रिसेंटली देखिए बहुत सारे छोटे मोटे न्यूज़ चल रहा था, इसराइल हमास के ऊपर अटैक कर रहा है, फिर से काउंटर अटैक कर रहा है, ये सब चल रहा था। बट लास्ट नाइट को दोस्तों ये खबर निकल के आया कि हिजबुल्लाह की तरफ से इसराइल की एक बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन के ऊपर बहुत भारी मात्रा में बम्बार्डमेंट किया। कुछ यहाँ पे बोला जा रहा है कि कुछ कोई तो एक वहाँ पे फुटबॉल पिच है जहाँ पे फुटबॉल खेला होता है ना, फुटबॉल पिच है, वहाँ पे दोस्तों अटैक किया था और बहुत सारे लोगों का जान गया, ठीक है। तो जिसके ऊपर काउंटर करते हुए इसराइल ने कहा कि बहुत जल्दी ये भी मतलब काउंटर अटैक करेगा हिजबुल्लाह के ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे क्लियरली मेंशन भी किया कि Israel Gaza war live, Israel say Hezbollah will pay a price for this loss after deadly strike on Israel, ठीक है। तो आशा रखता हूँ कि इसका कोई बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट हमें देखने को नहीं मिलेगा भारतीय बाजार में, because जैसे कि आपको मालूम होगा कि इंडियन मार्केट यूएस मार्केट वो सैटरडे संडे क्लोज रहता है कंप्लीटली, बट इसराइल की जो मार्केट है ना, इसराइल की share market वो संडे से ओपन हो जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो टी ए थर्टी फाइव जो कि इसराइल की टॉप इंडेक्स है, जैसे कि भारत की निफ्टी फिफ्टी, बी एस ई सेंसेक्स, वहीं दोस्तों टी ए थर्टी फाइव है, ठीक है। और वहाँ पे आप देख सकते हो दोपहर अभी बजा है दो बज के इकतालीस मिनट, लगभग ढाई परसेंट के आसपास क्रैश कर चुका है। तो इसके पीछे रीज़न बेसिकली यही है, कल रात को एक्चुअली हिजबुल्लाह की तरफ से इसराइल को एक बहुत बड़ा अटैक हुआ और इसराइल ने इसको काउंटर अटैक करने का पूरा पूरा प्लान कर दिया। मतलब जो युद्ध चल रहा था, जंग चल रहा था, वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा मतलब बोल सकते हो कि भयंकर रूप में आ चुका है, ठीक है। तो आशा रखता हूँ कि इसका कोई बहुत बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब देखिए जो भी होगा अपडेट मैं आपको आगे दे दूंगा। अच्छा दोस्तों, वीडियो को वाइंड अप करने से पहले एक और छोटा सा सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, आज रात की जो साढ़े दस वाली वीडियो आएगा इसी चैनल को, जिसमें हम पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट, ग्लोबल मार्केट का update, next day market prediction वाला पार्ट को कवर करते हैं, उसको देखना मत भूलना। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट्स है और प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।